अभी फिर से हम पहुंच चुके हैं सोनपुर के इसी सबलपुर के गांव में, जहां मेरे पीछे अभी देख रहे हैं फिर से गंगा का वो तेज प्रवाह है। और यहां पर नाम के लिए यूँ कहूँ कि अधिकारी और नेताओं को खाना पूर्ति के लिए, पैसा के लिए, भ्रष्टाचार करने के लिए थोड़ा बहुत कुछ काम किया गया है और इसी के नाम पर लाखों करोड़ों फंड पास होंगे और सीधे जेब में जाएंगे। उससे पहले तस्वीर जब देखिएगा आप, यहाँ पर ग्रामीण है और एक आशियाना जो है अब वो गंगा के चपेट में आने वाला है और बेखौफ वाली ज़िंदगी में, माफ़ कीजिएगा, खौफ वाली ज़िंदगी में जी रहे हो। घर आप ही का है?
हम्म।
नाम क्या हुआ आपका?
मिस्त्री लाल।
मुझे बताइए, ये कटाव कब से हो रही है?
हो गया जैसे कि ढेर दिन से है।
ढेर दिन से है। और इससे पहले जो ज़मीन था, ये ज़मीन वो कहाँ तक थी?
हाँ। हुआ तक था।
उ तक रही हुआ उ बांध तक ले रह।
अच्छा, तीस चालीस फुट तो आगे होगा,
हाँ
और
है ना?
हाँ।
जंगल देखै तो तहाँ रही जमीन सब।
तो फिर अभी काम वाम नहीं हो रहा ये सब?
तो ई तो बोरा हर साल बन्हाइत अबैत है या कटैत अबैत है हर साल बन्हाइत अबैत है साले साले
बोरा बढ़ाई था या जैसे।
अच्छा, यहाँ पर आप क्या बोल रहे हैं?
या कटैत अबैत।
आइए आइए थोड़ा सा आइए, हम आ, आप आपका घर है ये?
ना
हम्म, अच्छा, मुझे आप बताइए कि आप बोल रही है कि रिंग क्या बनना चाहिए कि कटाव बंद हो जाए?
उनकर घरे यहाँ जैसे हरियाणा तो बन्हाइले ना पटना तैसन हियाँ बनाए के चाही।
हम्म, हम्म,
बोरा से न काम चलते सब अपन घोघ बढ़ैत है।
अच्छा, तो अब तो यहाँ तो बोरा तो लगा ही रहा है।
हाँ। तो बोरा बन्हाइत है झूठ मूठ के आ अपन पैसा
बोला से नहीं गंगा जी मनी हन।
हाँ,
अपन पैसा रख के अपन बिल्डिंग हाजीपुरा सोनपुरा पटना बनबैत है।
नेता लोग की अधिकारी लोग दोनों लोग
सब है नेता कहाँ दो के छपरा के है से सब है एमे।
हालांकि अब स्थिति आप जब देखेंगे, ये भी इनका घर है और भी तमाम तरीके घर चपेट में है। और सामने जो देख रहे हैं आप, उधर थोड़ा सा तस्वीर दिखा दीजिए, वो भी घर डूबने के कगार में है। एक दिन या हो सकता है आज रात में ही ख़त्म हो जाए। ग्रामीणों ने बताया कि ये जो चबूतरा जैसा कुछ आप देख रहे हैं, यहाँ पर अष्टजाम हुआ था, कुछ कार्यक्रम हुआ था, पूजा, लेकिन अब वो उसकी यादें के सिवा कुछ नहीं बचा है, वो सारा का सारा गंगा जी में बह चुका है। और काम देखिए, काम देखिएगा ना तो आपको भी बहुत आश्चर्य होगा कि बाढ़ को रोकने के लिए बिहार में क्या किया जाता है। आ, इसमें मुझे बताइए क्या भरना होता है? भरना क्या होता है इसमें, मट्टी या बालू?
बालू कहाँ भरा रहा है? खाली माटी भरा है।
मट्टी या बालू भरना होता है?
बालू भरना रहता है लेकिन मिट्टी है इसमें।
मट्टी है इसमें, मतलब आंख के सामने धोखा किया जा रहा है।
जो मट्टी जो है ना ये यही मट्टी भराया गया है।
हम्म, अच्छा, ये ठहरेगा ये जैसे जिस तरीके से बनाया गया।
वो तो पानी का हल्फा मारता है तो भंसने लगता है।
अच्छा, सुने हैं कि आपका यहाँ तो 45 करोड़ का बांध बना दिया गया था, तो उससे बांध नहीं, बाढ़ नहीं रुका था?
ना ना बांध बनाया था लेकिन एको रुका नहीं।
रुका नहीं। जो बनना चाहिए, क्या बनना चाहिए था मुझे बताइए?
रिंग बांध
रिंग बांध जो पटना में जो बना है जी, हो सकता है वो राजधानी है और ये गांव में पड़ता है, और मुझे लगता है नीतीश कुमार जी का पर्सनल कुछ प्रॉब्लम है सोनपुर और सारण से, शायद इसीलिए उनका ध्यान यहाँ पर नहीं आता है।
जो बनना चाहिए।
लेकिन मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि देखिए जो अभी बोरा जो रखा गया इस पर, ये अभी ही घसक रहा है और पूरा का घसक रहा है, और नीचे से जब पानी आएगा तो ये फिर से चला जाएगा और अपने साथ साथ कई फीट करके पानी भी ले जाएगा।
घसक रहा है वो तो हल्फा मारेगा घसक ऐसा ही करते करते वहाँ से आ रहा है।
और आगे भी जो तस्वीर हमने दिखाई थी आपको, वहाँ पर इस प्रकार से किसी प्रकार से यह बांधा भी नहीं रखा जी।
कम से कम ये आ रहा है जानते हैं वो जो जंगल है वहाँ से आ रहा है, वैसा ही बोरा बांधते घसकते, बोरा बांधते घसकते। देखिए ये चल रहा है 2012 से।
अच्छा, ये ये सिलसिला कब से चल रहा होगा? तो जो बारिश है, मतलब 2012 से लगभग मैं कहूँ कि यहाँ से हाफ किलोमीटर।
2012 से हाँ, हाफ किलो से ज़्यादा है, तीन किलोमीटर पड़ेगा। सब में गांव था, पूरा भरल था।
सोचने वाली बात है, मतलब 10 साल पहले यहाँ से 3 किलोमीटर ज़मीन था, यहाँ पर लोग बसते होंगे, खेती बाड़ी होता होगा, लेकिन भ्रष्टाचार इस प्रकार से हुआ है, नेताओं ने इस प्रकार से घूसखोरी की, यहाँ के इंजीनियर ने इस प्रकार से यहाँ पर अनियमितता बरती कि आप गंगा का कटाव बढ़ते बढ़ते आज देखिए स्तर कितना बढ़ चुका है और गांव का गांव तबाह हो चुका है, खेत डूबे हैं, घर डूबा है और अब रातों को नींद नहीं आता है क्योंकि कब पता कि कौन सा घर कब डूब जाए और कब बड़ी अनहोनी हो जाए। और स-, और उससे भी बड़ी बात मैं बता दूं कि अभी तक कोई भी ना नेता आया है न कोई अधिकारी आया।
खंडा जैसे देखिए इतना बस्ती है वैसा ही बस्ती सब में था।
बहुत बड़ी बात है, इतनी बड़ी विपदा यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर सांत्वना देने तक के लिए कोई ना अधिकारी आया है न यहाँ के, मुझे बताइए विधायक, आ, सांसद महोदय, ये सब कुछ आया है?
जैसे कटने लगता है तो विधायक जी आए थे एक दो रोज, ओकरा बाद में नहीं आए हैं ना।
अच्छा, नहीं आए हैं। कुछ बोले थे कि नहीं?
बोले थे कि रिंग बांध के लिए, बोले कि हम लिखित दिए हुए हैं।
अच्छा, दिए हुए।
हाँ, 2016 में बोले थे, लेकिन फिर अभी तक नहीं, कोई उपाय नहीं हुआ।
क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं जिंदगी भर?
जैसे कि इतना दिन से गिर रहा है, रुक रहा है, रिंग बांध होते नहीं है ऐसे ही।
अच्छा, मतलब नेताओं के जो वादा है ना, ठीक इसी कटाव की तरह है, हर साल हर बार वादा तो किया जाता है लेकिन इसी गंगा के कटाव में उनका वादा भी बह जाता है।
<laughs>
चलिए आगे की भी तस्वीर दिखाते हैं आपको भी का। आ, मेरे पीछे आप देख सकते हैं तेज धार, आ, जिसकी गड़गड़ाहट कहीं ना गर्जना मैं आ, स्पष्ट रूप से सुन पा रहा हूँ। और एक और घर तबाह हो चुका है, पूरा आधा बह चुका है। आप ही का घर है?
हाँ भाई का हम ही का घर है।
कहिया डूबा?
वो कहिया दस रोज हो गया।
अच्छा।
आ कहते हैं तो बोरा उड़ा नहीं बांधते हैं।
अच्छा,
आ हम अपना से बोरा बिगे हैं, हम अपना से बोरा बिगे हैं।
तो अभी रह कहाँ रहे हैं?
हाँ?
रह कहाँ रहे?
हम ये नहीं होने देखिए अथी रख अथी करके रहे हैं। ये तिरपाल तान के और है हुआ है अथी करके रहे रहते हैं।
तिरपाल टांग के रह रहे, उससे पहले कुछ नहीं हुआ था। ये ज़मीन मुझे बताइए, जो घर आपका है उससे पहले ज़मीन कहाँ था?
हाँ। घर जमीन है वो और आगे रहे।
आगे था।
हाँ।
आप देखिए इनका आशियाना उजड़ चुका है। मुझे बताइए इनका आशियाना उजड़ चुका है और कोई देखने नहीं आया है। अगर किसी नेता अधिकारी, बड़े अधिकारी का होता तो मुझे लगता है कि यहाँ मीडिया का, अ, जमावड़ा लग जाता और तमाम तरह की जांच बैठ जाता। और जिस इंजीनियर ने काम किया होता, जो पुल यहाँ पर जो बांध बनाया गया है, जो दावा करते हैं लोग कि 45 करोड़ का, उस पर जांच बैठ जाती है। लेकिन गरीब का ही ऐसे कोई सुनने वाला नहीं, क्योंकि यहाँ पर इतना भ्रष्टाचार हुआ है, हर छोटे से लेके बड़े अधिकारी और ऊपर से लेके नीचे के सारे जो नेता है उनको बराबर पैसा मिला है। यही कारण है कि उनका मुंह बंद है। अब मुझे आप बताइए ना कि 2 किलोमीटर के आसपास का बांध बना दिए और यहीं का माटी को काट कर यहीं पर लगा दिए, 45 करोड़ कौन हिसाब से लगाए? मिट्टी से भरे थे कि सोना भरे थे? यह सवाल अपने आप में बहुत बड़ा है। और उस जनता से भी मेरा सवाल है कि जो आप वोट आंख मूंद कर अभी कोई नेता आ जाए, मुझे बताइए, अ, अभी क्या स्थिति है? डर के माहौल में जी रहे हैं।
अभी तो स्थिति है देख रहे हैं कटाव है।
हाँ।
और इस कटाव के
काम हो रहा है कि नहीं? काम जो हो रहा है अभी उससे संतुष्ट है कि नहीं?
काम तो काम तो हो रहा है काम वहाँ आगे हो रहा है।
लगता है उससे बच पाएगा आपका? क्या होना चाहिए?
उससे बचने वाला नहीं है।
क्या कटाव को रोकना चाहिए और क्या।
मतलब क्या करें बताइए मुझे कि क्या करना चाहिए, क्योंकि सरकार को तो समझ में नहीं आ रहा है।
सरकार
हो सकता है जो आप दर्द को झेल रहे हैं तो शायद जो दर्द जानता है उसको दवा भी पता हो। क्या होना चाहिए?
ये काम होना चाहिए अच्छा और ये अभी तो काम हो पाएगा नहीं।
एक बार में ही लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर रिंग बांध जब तक नहीं बांधा जाएगा तब तक कोई कार्य हो ही नहीं सकता, और यह सत्य है। सबसे तेज प्रवाह में यहाँ पर बहती है गंगा और जो रफ्तार है वो आप देख रहे हैं। यहाँ पर जो नावें थी वो लग रहा था कि अब पलटी मार देंगी। बहरहाल हम जाएंगे जो वहाँ पर काम हो रहा है किस प्रकार से आ, मिट्टी के जगह पर बालू और बालू के जगह पर मिट्टी का जो घोर मट्ठा हो रहा है वो भी आपको दिखाते हैं।